सबसे पहले मैं यहाँ अपने जितने ऑटो टैक्सी वाले भाई आई हैं सबको नमशकार करता हूँ उनका शुक्रिया दन करता हूं की एक और आटो वाला तो बिचारा देली कमाता है खाता आप यहां पर अपने समय निकाल काये जाहिर तौर पर हरे कि ने एक दो एक दो सवारी तो गंआई होगी तो मैं आपका शुकुरिया दन एक आप कि आपने हमें इतना मान संबान दिया तवज्जों दी कि आप अपना धंदा छोड़ के आज तीन चार गंटे के लिए हैं जैसे राजेश भट जी आपका नम राजेश भट जी ने कहा कि दिल्ली के आटो वाले हमारे इतने मुरीद क्यों है आज आपके बीच में आके मुझे अपने दिल्ली वाली जो पूरी यात्रा है वो याद आ गई साथ आठ साल पहले जब हमने शुरू शुरू में राजनीती में कदम रखा था दिल्ली के आटो वालों से तब संपर्क हुआ हमारा आज मैं एक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ और ये कोई अतिशोक्ती नहीं है दिल्ली में हमारी सरकार बनी इसमें सत्तर प्रतिशत योगदान आटो वालों का है यहां का मुझे नहीं बता है लेकिन दिल्ली में उस वक्त आटो वालों को लोग बड़ी नफरत की नजरों से देखते थे कहते थे आटो माफिया आटो वाला मीटर से नहीं चलता आटो वाला ज्यादा ओवर चार्जिंग करता है उarटो वाले माफियां की उस तरह की बाते उरटो वालों के लिए कही जाती थी जब मैने उरटो वालों से बात करनी चालू किये तो कुछ लोगोंने कहा अगर तुम इनका साथ दो गे तो सारी जनता का पता चला, एक आटो वाला सवेरे से शाम तक पलिसवाले को भी पैसे देता है, सरकारिविभाके ट्रांसपोर्ट डिपार्टमंंट भी पैसे देता, RTO वाले को भी पैसे देता है, पता नहीं कितने लोगाउब का पैसे देने कर सकता फिर जब वो कहां से निकालेगा पैसा वो फिर सवारी से दो चार रुपे एक्स्ट्रा ले ले लेता है तो मैंने रामलीला मैदान में एक दिन सारे ओट वालों के मीटिंग बुलाई मैंने का मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं और आज मैं दिल्ली के जनता को अपील क करना चाहता हूं कि अगर ये ओट वाले माफिय उते तो आज इनके बड़े-बड़े महल होते हैं। इन्होंने जितना भी आप कहते हो ये लूटते हैं जितना भी रूटा, वह सारव लूट मार गरके भी वित्य जगए में रते हैं। तो माफिया ओटो वाले नहीं हैं माफिय ये नीता हैं माफिय ये पार्टियां हैं जिन्होंने जान बूज के सिस्टम बना रखा है कि ओटो वाले को बिचारा अपनी इमानदारी के साथ सुख चैन से जिंदिगी नहीं जीत सकता माफिया कौन हैं माफिया वो लोग हैं जिन्होंने सडकों के और पता नहीं किस-किस चीज के अंदर हजारों करोड रुपए के पैसे कमा लिए अपने प्राइवेट जेट रख लिए अपने बड़े-बड़े महल बना लिए बड़ी-बड़ी गाड़ियां बना ली माफिया वो हैं हैं यह माफिया हमारे पिचारो वाली मोग नमोग दो जुन की रोटी कमाने के लिए तडबता रहता है तो मैंने फुबटम estratégली की जन्था को कह मैते एक बार भला नहीं क्या थी ओटो वाला दिल्ली के लोगों को प्यार करता है उनको इज्जत देता है और दिल्ली की जनता ओटो वालों को इज्जत देती है सारे मीटर से चलते हैं सारे अच्छा चलते हैं सारे इमानदारी से कमाते हैं क्यूं हमने सारा सिस्टम बढ़ा दिया जितने उलट सुलट कानून इन्होंने बना रखे थे जिसके वज़े से इनसे पैसे लिए जाते थे वह सारे कानून बदल लिए सारा सिस्टम ठीक कर दिया हम लोगों ने किराये बढ़ा दिये जितना ऑपोलों किराया कमीटी बनाई उस किराया कमीटी में ज्यादा ओड़ वाले थे तो वो यह देखते हैं कि देखो जी अगर हमने जदा बढ़ा दिया तो फिर वो टेक्सी से जदा हो जाएगा फिर लोग हमारे आना बंद कर देंगे सारा देखते हैं आटो वाले इतना सरकार नहीं देखती तो आटो वालों ने खुद अपना किराया बनाया और आज सारी दिल्ली की जंता भी खोश है और आज दिल्ली के आटो वाले मेरे को अपना भाई मानते हैं छोटा भाई मानते हैं और कई आटो वालों के पास मेरा डिर प्रिशानी हो रही है मेरा काम करा दो अभी थोड़े दिन पहले हमने कई सारे आटो वालों के उपर जो चार्जेज लगते हैं वो भी फ्री कर दें से फिटनेस कराते हो ना साल में एक बारी फिटनेस चार्ज लगता बहुत ज्यादा था आटो वाले आये तो हमने वो माफ कर जाने की ज़रूरत नहीं है ऊνलाइन कर दिया सब कुछ आप ऑनलाइन सारा कुछ सब कुछ एक फिटनेस छोड़के फिटनेस में तो अपनी घाड़ी ले जानी पड़ती हैं फिटनेस छोड़के बाकि सारी चीजें आप उनलाइन कर सकते हो किसी आर्टियों दफ्तर में आ आपको अपनी गाड़ी लेके जाने पड़ती हैं अभी करोना हुआ करोना में सब की ध्याड़ी खराब हो गई सवारियां मिलती नहीं थी लॉक्डाउन लगा लॉक्डाउन में सारे घर बैठे थे हमने पहली वेव आई उसमें दिल्ली के डेड़ लाक ओटो वालों के रुपे उनके अकाउंट में डलगा आप हिसाब लगा लो डेड़ सो क्रोड रुपए डेड़ सो क्रोड रुपए ऑटो वालों के अकाउंट में मैंने करोना के टाइम में जमा कराए पूरे देश में कोई सरकार नहीं है किसी पार्टी की सरकार नहीं है जिसने अपने ऑट तो जैसा भी कुछ लोग कह रहे थे मुझे नहीं लग आज तक आपको किसी पार्टी ने चुनाव के पहले चुनाव के बाद बात करने को बुलाया कभी पहली बार है कि दिल्ली से आके मैं आज मेरे और बहुत सारे कारेक्रम है सबसे पहले एरपोर्ट से सीधा आपके बीच में आया हूं आपसे बात करने के तो आज मैं आप से समस्याएं तो बहुत सारी हैं चलती रहेंगे जब तक जिंदगी है तब ही रहेंगे लेकिन आज मैं आपसे रिष्टा बनाने के लिए आया हूं कि आपको गले लगा कि आपका भाई बनने के लिए बनाओगे भाई जोड से बताओ तो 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 आज आपका भाई बनने के लिए आया हूं कि आपकी सारी समस्याओं की जिम्मेदारी मेरी है जैसे परिवार में बड़ा भाई होता है ना बड़े भाई की जिम्मेदारी होती है परिवार के लोग जाके उसको कह देते हैं वह यह समस्या है तो उसी को करना तो मेरी guards सबसेपहले अगर हमारी सरकार बनती है आपकी समस्याओं की जिम्मेदारी मेरी है और सरकार बनाना जिम्मेदारी आपकी आप सरकार बनवा दो ऊत्रा खन्द केंदर और एक-एक कर के सारी समझाइट है साउल करेंगे सबसे फैरे ें सिस्टम में जितने लूपोल है जितने गड़बड हैं जितने इन्होंने शासणा देश बना रखे हैं कानुन बना रखें पेंच लगा रखें जान-bूज के लगा रखे हैं वो सारे चेंज करेंगे ताकि रिश्वत लेने और देने की जरूरतरिया पड़े जैसे दिल्ली में सिस्टम बढ़ना दूसरा सिस्टम को फेसलेस करेंगे जैसे दिल्ली में करा अब मैं हवा में बात कर रहा होता तो अलग बाती दिल्ली में लागू करके आया हूं और दिल्ली में आपको मैं चैलेंज कर रहा हूं किसी भी आटो वाले को फोन कर लेना और फोन करक है कि कहीं किसी दफ्तर में जाने की जूरति नहीं किसी के पास जाने की जूरति नहीं साल में एक बढ़ fitnes करा कि आ जाना बगी सारा on Line होगा और जिन लोगों को Online नहीं करना आता उब दिल्ली में हमने कोटोवालों के लिए एक number दे दिया उस number में phone कर दो दिल्ली सरकार का एक करमचारी आपके घर आके काम कर जाता है या तो किसी पड़े लिखे से ऑनलाइन करा लो अपने बच्चों से ऑनलाइन करा लो और नहीं करना था उस नंबर पे फोन कर दो वो आप से अपॉइंटमेंट लेके आपके घर आता है आपके काम करने के लिए आपके घर से best आपका इलाज कराया जाएगा तो एक भाही ने कहा कि insurance, insurance है भी बड़ी छीज है, दिल्ली में हमने सारे दिल्ली के 2 करोड loc का सारा इलाज मुफ्त कर दिया ? किसी भी दिल्ली के किसी भी नागरिक का., किसी पिनागरी का चाहे अमीरों चाहे गरीबों दिल्ली के किसी भी नागरी को कोई भी अगर बिमारी होतीं है चाहे उसमें 5,6,0,70,0 राख का भी अगर खर्चा आएगा सारा खर्चा दिल्ली सरकार देती है वह आपके उपर भी लागू़ोगा उतराखंड के सब लोगों के लि नहीं हुई थी इस वज़े से कर कोई ऑट वाला पांच मिनिट कहीं सड़क के किनारे खड़ा हो जाए पुलिस वाला आके उससे पैसे लेके जाता था उसके चलान कटा करता था अभी हमने 500 स्टेंड बना दिया अलग-अलग पूरे दिल्ली के अंदर अब उनकी ऑफिशल पा अपकी भरपाई करेंगे बड़ी बात यह है जैसे दिल्ली हमने स्कूल अच्छे करें कै रहत है सकूल देख क्या है ऑब इच्छे इसकूल था अस्पाल भी बड़े अच्छे कर दिये है कि आपके बच्चों का भविश्य है मेरु बनाना मेरी जिममेदरी है आप चाते वो ना बच्चे बड़े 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 आप नहीं चाते K गरीब रहें गरीभी से बाहर निकले परिवार के पूरे देश में कोई नेता नहीं है जो आपको आके कहेगा कि मैं आपके बच्चों के स्कूल अच्छे कर दूंगा किसे ने कहा आज तक मैं चैलेंज करता हूं सतर साल के भारत के इतिहास में किसी नेता की मेरे को वीडियो दिखा दो जिसने का होगा मेरे को वोट देदो मैं तुम्हारे इस बच्चों के स्कूल अच्छे कर दूगा मैं आके कह रहा हूं मैं आपके बच्चों के स्कूल अच्छे कर दूगा आ आपके बच्चों का बविश्य बना दूगा आपके बच्चों के लिए नौकरी का इंतिजाम कर दूगा आपके परिवार के लिए अस्पताल का अच्छे अस्पताल का फ्री इलाज का इंतिजाम कर दूगा करेंगे सब वह जिम्मेदारि आपको लेनी बड़े गी करेंगे सब लोग फ्री में करना पड़ेगा मैं पस पैसे नहीं है बहुत अच्छा है तो एक तो पोस्टर और दूसरा जैसे एक भाई साब ने कहा जितनी सवारी बैठती है सारी सवारियों को आपको एक सवारी आदा घंटा पंदरा मिनिट एक घंटा बैठती है उसको बात करके बात करके कि आपको आमादमी पार्टी को वोट देने के लिए कन्विंस करना है मंजूर है तो ये दो चीज आप से मांग रहा हूं उत्रा खंड में सरकार बनवा दो बाकी सारी जिम्मेदारी मेरी है आप से केवल एक चीज मांग रहा हूँ, एक मौका दे दो, दिल्ली वालों से भी मैंने यह कहा था, मैंने कहा एक मौका दे दो, काम ना करूं तो अगली बार वोट मत देना, अभी जो पिछला चुनाव हुआ, 2015 में हम अपना, 2014 में पहला चुनाव लड़े, 2015 में दूसरा चुनाव लड़े, और 2020 में अभी जब हम चुनाव लड़े, तो 2020 में मैंने स्टेट्मेंट दिया था दिल्ली में, कि अगर मैंने काम नहीं किया तो मिरे को वोट मत देना, किसी की हिम्मत नहीं होती, चुनाओ के प पार्टी को देखो, उसके बाद मैं चैलेंज करता हूँ, दूसरी पार्टी को वोट देना, बंद कर दोगे आप लोग उसके बाद हो, आप अज आप सब लोग आए, इतना आपके साथ इतनी अच्छी बाच्चीत हो ये उसके लिए, सबके लिए बहुत बहुत शुक्रिय इखार